तो आज हम बात करेंगे Sequence के बारे में। पहले उसकी डेफिनेशन देखेंगे, कुछ एग्जांपल्स करेंगे। तो डेफिनेशन क्या कहती है कि a map from N to R defined a sequence of real numbers. यहाँ पे आर है, ठीक है, तो इसलिए real numbers की Sequence है। लेकिन यहाँ पे अगर कोई और सेट होता तो हम उस सेट के बात करते हैं। जैसे यहाँ पे जब हम मैट्रिक स्पेस पढ़ते हैं तो वहाँ पे नेचुरल नंबर से एक्स लेते हैं, जहाँ पर एक्स हमारा क्या होता है, मैट्रिक स्पेस होता है। तो ये Function होता है जो Sequence होता है, ठीक है। That is F हमारा नेचुरल नंबर से आर पे ये Function है। और Function की प्रॉपर्टी क्या होती है कि इसके हर एक एलिमेंट की क्या होनी चाहिए, एक इमेज होनी चाहिए, ठीक है, और यूनिक इमेज होनी चाहिए। तो इसलिए हम यहाँ पे इसको लिखते किस तरह से हैं, एफ वन, एफ वन की कुछ इमेज आएगी, एफ टू की कुछ इमेज आएगी, एफ थ्री की कुछ इमेज आएगी, इस तरह से ये हम कॉमा लगा के लिख देते हैं। और इसके कई सारे नोटेशंस होते हैं, इस तरह से हम ए एन करके भी डिनोट कर देते हैं, और हम इस ब्रैकेट के अंदर ए एन लिख देते हैं, बी एन लिख देते हैं, यू एन, यू एन लिख देते हैं, और भी कई सारे हैं। जैसे कभी ज़रूरत होती है ज़्यादा Sequence की तो हम वी एन से भी डिनोट करते हैं, और भी कई सारी चीज़ें हो सकती हैं, जेड एन लिख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं। हमने क्या लिया, Function एन से आर में, चूँकि ये Sequence का Function इस तरह से हम डिफाइन करते हैं, और हमने डिफाइन किया f on f n is equals to n, तो ये हमारी Sequence हो गई f n is equals to n, और ये Sequence हमारी a n is equals to इस तरह से हम डिनोट कर देते हैं। इसका क्या मतलब है, वन कॉमा टू कॉमा थ्री, इस तरह की ये हमारी Sequence होगी। example नंबर दूसरा देख लेते हैं। एफ ऑफ एन से आर पे हमने डिफाइन किया है Function किस तरह से, f f n is equals to minus one की पावर एन इंटू एन, ठीक है। तो यहाँ पे एन पे वेरी कर रहा है, एन की हर एक एलिमेंट के लिए हमें इमेज मिल रही है, तो ये हमारी Sequence हो गई। Sequence हमारी बेसिकली क्या है, Function है एन से आर पे, वो हमारा क्या होना चाहिए, वेल डिफाइन होना चाहिए, जो Function की प्रॉपर्टी है ना वो हमारी सेटिस्फाई करना चाहिए। यहाँ पे तीसरा example, एफ एन से आर, एफ ऑफ एन हमने किस तरह से डिफाइन किया है, माइनस वन की पावर एन, तो Sequence हमारी किस तरह से हो गई, इसी को हम Sequence फॉर्म में लिख लेंगे। एक और Function जो है, ये हमारा एक example है, एन से आर पे f of n is equals to one by n, इसको हमने इस तरह से Sequence फॉर्म में लिख लिया। और एक Sequence जो कि हमें देखने में series लगती है लेकिन वो Sequence है, f of n is equals to one plus one by two plus one by three plus इस तरह से। लेकिन जब हम इसको, जैसे यहाँ पे अभी तो ये Sequence है वन अपॉन के K is equals to one to n, जब तक ये फाइनाइट रहता है तब तक ये हमारी Sequence कही जाती है। लेकिन जब हम इसको इस तरह से लिख लेते हैं k is equals to one to infinity one upon k, तब ये हमारी series हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे ये Sequence है और इसका, इसको किस तरह से लिखते हैं यहाँ पे देख सकते हैं, F one is equals to one आएगा, F two is equals to आएगा one plus one by two, F three जो आएगा वो आएगा one plus one by two plus one by three. तो इसका मतलब एंथ टर्म किस तरह से लिखेंगे हम उसको, one plus one by two plus dash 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 plus one by N. तो इस तरह से हम Sequence को डिफाइन करते हैं। यहाँ पे कुछ हमने एग्जांपल्स देखे। बेसिकली ये Function होता है, ठीक है, लेकिन इसको नोट, नोटेशन जो देते हैं f of n is equals to a n, यहाँ पे एन जो है हम वो सफिक्स में लगा देते हैं। अब हम बात करते हैं रेंज सेट के बारे में, Sequence का रेंज सेट क्या आएगा। तो सबसे पहले रेंज सेट की डेफिनेशन देख लेते हैं। डेफिनेशन हमारी किस तरह से दे रखी है, the range set of a sequence is the set consisting of all distinct element of a sequence. अब हमारी Sequence इस तरह से हम डिनोट कर देते हैं, ठीक है। अब इसमें जो डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स आएंगे ना, उनका जो सेट होगा वो हमें रेंज सेट कहा जाएगा। और अगर हम इन जनरल Function के फॉर्म में देखें तो Function का जो रेंज सेट आएगा, Function की जो रेंज होती है वही हम कहते हैं कि Sequence की रेंज होगी, जो Sequence ऑफ Function है, यानी एफ ऑफ एन अगर ए एन है तो ये जो एफ की रेंज होगी वो हम ए एन की रेंज कहेंगे। तो यहाँ पे हमने किस तरह से डिनोट किया, जैसे ये U N is equals to n belongs to natural number. अब Sequence फॉर्म में तो हम रिपीट भी कर देते हैं, one minus one, one minus one, one minus one, इस तरह से ये भी हमारी एक Sequence है। लेकिन रेंज सेट में हम रिपीट नहीं लेते हैं, तो इसका मतलब यहाँ पे जब हमने सेट लगा दिया तो you one जो है वो वन है, you to जो है वो माइनस वन है, you three जो है वन है, तो you three को हम दोबारा नहीं लिखेंगे। तो इसका मतलब अगर इसका रेंज सेट देखें तो हमारा किस तरह से आ जाएगा, वन माइनस वन, ठीक है। तो ये डिस्टिंक्ट एलिमेंट है। इस तरह से जो है हमारी रेंज सेट डिफाइन होती है। अब यहाँ पे हम एग्जांपल्स देख लेते हैं। ए एन हमने ले रखा है एन, ठीक है। अब हम पहले इसको क्या करते हैं, Function फॉर्म में लिख लेते हैं आसान करने के लिए। अब इसका रेंज क्या आएगा, f of n is equals to a n, a n क्या है हमारा एन, ठीक है। अब हम जानते हैं f of n is equals to n, n is equals to one पे वन, टू पे टू, थ्री पे थ्री, तो रेंज सेट क्या आ जाएगा, range of f is equals to natural number. तो नेचुरल नंबर इसकी रेंज आ जाएगी। तो यहाँ पे भी वही लिखा है, range of a n is equals to a n, n belongs to natural number, a one a two a three इस तरह से जाएगा, वन टू थ्री फोर, तो ये हमारा नेचुरल नंबर्स आ जाएगा। तो रेंज सेट निकालने का सबसे आसान तरीका है कि हम उसको इस फॉर्म में लिखेंगे और उसकी जो वैल्यू आएंगी उसको हम रखेंगे और रिपीट करने लगेगा तो हम छोड़ते जाएंगे। जैसे यहाँ पे वन बाई एन दे रखा है, ए वन ए टू और इस तरह से हम लिख लेंगे, ठीक है।
जो हमने Sequence के examples लिखे थे उनकी रेंज सेट निकालना सीख लेते हैं। अब जैसे ये वाला example दे रखा है, इसका रेंज सेट हमारा क्या आएगा, तो हम पहले क्या करते हैं, रेंज ऑफ ए एन, इसको हम किस तरह से लिख लेते हैं, a n such that n belongs to natural number, ठीक है। ये हमारा किस तरह से आएगा, पहले हम n is equals to one put करेंगे, तो जब वन पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये माइनस का वन, ठीक है। टू पुट करेंगे तो माइनस वन का पावर टू हो जाएगा, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, वन हो जाएगा, तो ये आ जाएगा टू। थ्री पुट करेंगे तो माइनस वन की पावर थ्री, तो माइनस वन रह जाएगा, तो ये माइनस थ्री और फिर फोर माइनस फाइव, इस तरह से ये चलता चलेगा। तो इसकी रेंज सेट हमारा ये आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद में हम इसकी रेंज सेट देखेंगे, तो इसकी रेंज सेट क्या आएगा, range of a n, a n n belongs to natural number, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ए वन हमारा क्या आएगा, ए वन आएगा माइनस वन, ए टू आएगा हमारा वन, ए थ्री क्या आएगा माइनस वन, ए फोर क्या आएगा वन, और इस तरह से चलता चला जाएगा। तो अब यहाँ पे रिपीट होने लगा, तो इन टर्म्स को हम नहीं लिखेंगे, तो इसका रेंज सेट क्या आ जाएगा, माइनस वन कॉमा वन, ठीक है। इसका example हम देख चुके हैं। और इसका अगर हम देखें तो यहाँ पे रेंज सेट हमारा क्या आ जाएगा, रेंज सेट हमारा इस तरह से आएगा, वन एफ वन आएगा ना, ए, ए वन होता है, फिर ए टू होता है, इस तरह से। तो यहाँ पे ए वन हमारा किस तरह से दे रखा है, one comma one plus one by two comma one plus one by two plus one by three, इस तरह से ये हमारा रेंज सेट आ जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।